तो welcome to guys, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक पावरफुल टूल जिसका नाम है Microsoft PowerToys। देखने में तो एक खिलौने जैसा टूल लग रहा है, मगर ये कोई खिलौना नहीं है, ये एक बहुत ही पावरफुल टूल है। मान लीजिए आपके कंप्यूटर में कुछ इमेजेस पड़ी हैं, जिन इमेजेस को आपको क्रॉप करना है, छोटा करना है या उनका साइज कम करना है, तो इसके लिए आप क्या टूल इस्तेमाल करेंगे? मैं आपको दिखाने के लिए अभी ब्राउज़र में ले चलते हैं, हम कुछ इमेजेस डाउनलोड करते हैं। और प्रॉब्लम क्या आती है कि आजकल हर वेबसाइट पे फॉर्म भरना है, कुछ भी काम करना है, तो हमें इमेजेस चाहिए। काफ़ी सारी इमेजेस को हमें क्रॉप करना पड़ता है, डाउनलोड करना पड़ता है, तो वो कैसे करें? तो अभी हम कुछ ब्यूटीफुल वॉलपेपर डाउनलोड करते हैं, क्योंकि जब हम इमेजेस डाउनलोड करेंगे तो नेचुरली उनका जो साइजिंग होगा वो अच्छा खासा क्वालिटी का होगा। ये 4K wallpapers है, इनको हम डाउनलोड करते हैं। ऑप्शन भी है फ्री डाउनलोड नहीं है, ऐसे हम डाउनलोड करके देखते हैं। ये देखिए डाउनलोड हो गया। अभी ये वाला इमेज आप पकड़ के चलोगे तो इसका साइज़ है जी 3 KB। दिखा देता हूँ आपको। अभी अभी जो इमेजेस हमारे पास आया है, ये देखिए 3.29 MB का ये फाइल है। तो इन स्मॉल्स फाइल को हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं दोबारा। इस फाइल की बात करें तो 3 MB का है। इसी तरह की हम कुछ और फाइल्स भी डाउनलोड कर लेते हैं, जैसे ये फाइल्स है, इसके बाद इसको भी उठा लेते हैं। ये भी कुछ अच्छे साइज़ का ही होगा, मतलब बिग साइज़ की फाइल, 2 MB का फाइल है ये। इसी तरह हम कुछ और फाइल्स भी डाउनलोड कर रहे हैं आपके लिए। गाड़ी के वॉलपेपर को भी ले लेते हैं। हमें बिग फाइल चाहिए, बिग साइज़ के फाइल चाहिए, ताकि हम आपको वो काम करके दिखा सकें, जिसके लिए हमारा ये वीडियो बनाने का मकसद है। वीडियोस हम थोड़ी बड़ी बनाते हैं ताकि हर कंटेंट आपको जीरो से समझाया जाए। अब देखिए एक छोटी सी कंडीशन मैंने आपके सामने क्रिएट कर दिया। हमारे पास 4 या 5 स्नैप्स है। ये सारी स्नैप्स मैं उस फोल्डर में ले लेता हूँ समझने के लिए। यहाँ पे ले आया मैं फोटो वाले फोल्डर में। तो देखिए 4 या 5 हमारे पास एक्स्ट्रा साइज में ले लेते हैं। इसका साइज़ 1.42 MB है, यहाँ नीचे देख सकते हो आप। इसका साइज़ है 1.39, इसका साइज़ है 3.29, इसका साइज़ है 2.5। यहाँ पे आपका कोई ऑफिशियल डॉक्यूमेंट हो सकता है, आपकी फ़ोटोज़ हो सकती है। आपको वन शॉट में इन सारी फाइलों के साइज़ बदलने हैं, इनके पिक्सल्स कम करने हैं या इनको कम करना है, तो उसके लिए आपको सर्च करना है ये वाला सॉफ्टवेयर Microsoft PowerToys। कैसे? अभी आपको इस फाइल का साइज़ कम करना है, आप क्या करेंगे, आप यहाँ जाएंगे, गूगल्स में लिखेंगे JPG file size reducer. अब आप इस फाइल साइज रिड्यूसर में जाएंगे, यहाँ एक आपको ऐप्स मिलेगी जिसमें आपको 1 by 1 by 1 1 by करके अपनी एक एक फाइल अपलोड करनी है, उसका साइज को बदलना है। नहीं, ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये फाइल अभी 4 है, ये 400 भी हो सकती है, ये 40,000 भी हो सकती है। और मैं आपको अभी एक ट्रिक बताने जा रहा हूँ जिसमें आप वन शॉट वन क्लिक इन सभी फाइलों के साइज, ये अभी MBs में है, इनको KBs में ले आएंगे। कैसे? वेरी सिंपल, आपको सर्च करना है। आजकल विंडो 11 और 10 और 11 दोनों में आप जाओगे तो Microsoft जैसे आपके प्ले स्टोर है, ऐप स्टोर है, एप्पल स्टोर है, उसी तरह प्ले स्टोर है, एप्पल में भी अपना एक स्टोर होता है, उसी तरह विंडो 10 और 11 में Microsoft स्टोर है। आपको अपने Microsoft स्टोर पे जाना है और वहाँ पे सर्च करना है माइक्रोसॉफ्ट पावरफुल टॉयस। छोटी सी एप्लीकेशन, 100 MB का भी नहीं है, इसको आप अपने लैपटॉप में डाउनलोड कर लीजिए। Very simple, Microsoft power toys, ये वाला एप्लीकेशन आपको दिखा भी दे। ये ऑलरेडी मेरे इस लैपटॉप पे इंस्टॉल है। आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको इंस्टॉल का बटन मिलेगा। आप इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि ये प्रोडक्ट मेरे पास इंस्टॉल है इसलिए वो बटन आएगा नहीं। आपको इस ऐप को इंस्टॉल करना है। उसके बाद आपको जितनी भी फोटोज़ का साइज़ कम करना है उन सभी फाइल्स को सिलेक्ट कीजिए, ऐसे माउस से पकड़ के या कंट्रोल ए दबाकर। जैसे ही आप ये करेंगे, राइट क्लिक कीजिए, यहाँ पे शो मोर ऑप्शन कर दीजिए। यहाँ पर आपको एक बटन मिल जाएगा रीसाइज पिक्चर। ये बटन पहले नहीं आएगा, जब आप Microsoft PowerToys को डाल लेंगे तब ये बटन आपके पास आएगा। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। वेरी सिंपल, आपको ऑप्शंस मिल गए हैं। आप फाइल्स को स्मॉल, मीडियम, लार्ज, फोन किसी भी रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं। अपितु आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं, रीसाइज, फिट, स्टैच, फिल, कैसा भी, कितने बाय कितने का हाइट विड्थ, तो पिक्सल लेवल पे एडजस्टमेंट करनी है, सेंटीमीटर, इंच, परसेंटेज, जैसा आप चाहें। मैं पिक्सल पे करता हूँ और इन सभी फाइलों को वन शॉट देखते हैं आपके सामने, शो मोर करके रीसाइज पिक्चर, then इनको स्मॉल करते हैं। तो जैसे ही मैं रीसाइज करूँगा, 1 सेकेंड ऑल फाइल्स, आपको एक कॉपी और मिल जाएगा आपके सामने। देखिए अभी क्या हो रहा है, ये फाइल 70 MB का हो गया है, जो पहले फाइल कितने का था 1.4 MB। ये फाइल कितने का हो गया 63 KB का, जो पहले कितना था 1.39 MB। ये फाइल केवल 157 KB का हो गया है, जो पहले कितना था 3.29। ये फाइल कितना 83.1 KB, जो अभी कितना है 2.1।
तो MBs की फाइल 1 सेकंड में आपकी कन्वर्ट हो गई। इतना आसान है। मान लीजिए तो 4 थी, ऐसी 400 होती, ऐसी 4 लाख होती, ऐसी 40,000 होती। इस ऐप के जरिए आपकी पावरफुल विंडोज ही, किसी भी वेबसाइट पे नहीं जाना, किसी इंटरनेट की जरूरत नहीं है। वन टाइम अपने Microsoft Store में जाएं और Microsoft PowerToy free of cost download करके रखें। एवरीथिंग फाइल्स का साइज आप कन्वर्ट कर सकते हैं 1 सेकेंड 1 शॉट। तो आप हमारे चैनल पे अभी नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए ऐसी मोर देन टेक्निकल वीडियोस के लिए। और हमारे चैनल की वीडियोस अच्छी लगी तो कमेंट में हमें बताएं, किस टॉपिक पे आपका वीडियो चाहिए वो बताएं, हम उसको उस लेवल पे वीडियोस लेके आएंगे। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर कीजिए, वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक कीजिए। और तब तक नेक्स्ट वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर बने रहे और उसको सब्सक्राइब करके रखें। Thank you and bye bye.